एलएसी के पास चीन की नापाक हरकतें जारी हैं। भारत की ओर से की गई तमाम कोशिशों के बाद भी चीन पीछे हटने के बजाय सीमा पर खुद को मजबूत करने में जुटा हुआ है। अभी कुछ दिन पहले ही आई एक रिपोर्ट में यह खुलासा भी हुआ था कि चीन भारतीय सेना को झड़प में उलझाकर खुद सीमा पर ऑप्टिकल फाइबर बिछा रहा है, यानी झड़पें सिर्फ ध्यान भटकाने के लिए ही की जा रही हैं, जबकि चीन का असली मकसद तो कुछ और ही है। हालांकि विपक्ष की तरफ से बार-बार इस मुद्दे को उठाया गया, लेकिन सरकार ने अपनी चुप्पी नहीं तोड़ी। लेकिन अब Supreme Court के सामने केंद्र सरकार ने कुछ बड़े खुलासे किए हैं। देखिए खास रिपोर्ट। चीन की भारत में बढ़ती घुसपैठ को लेकर विपक्ष हमेशा से मोदी सरकार को सचेत करता आया है, लेकिन सरकार अब तक ना तो इस मुद्दे पर अपनी चुप्पी तोड़ रही थी, ना ही कोई एक्शन ले रही थी। लेकिन अब केंद्र सरकार ने खुद इस बात पर मोहर लगाई है कि चीन की नापाक हरकतें कम नहीं हो रही हैं। दरअसल चारधाम परियोजना के लिए सड़क की चौड़ाई बढ़ाने के मामले में सुनवाई के दौरान केंद्र ने Supreme Court के सामने चीन और उसकी गतिविधियों को लेकर कई बड़ी बातें कही। केंद्र ने अदालत से कहा कि चीन ने तिब्बत क्षेत्र में व्यापक निर्माण कार्य कर लिया है। ऐसे में भारतीय सेना को भारत चीन सीमा तक भारी वाहनों को ले जाने के लिए चौड़ी सड़कों की जरूरत है, ताकि उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के दौरान जैसी स्थिति का सामना नहीं करना पड़े। केंद्र ने यह भी कहा कि सेना को किसी भी आपात स्थिति के लिए तैयार रहना होगा। Justice D Y Chandrachud, justice Suryakant और जस्टिस Vikram Nath की पीठ के सामने अटॉर्नी जनरल KK Venugopal ने कई अहम बातें रखी। उन्होंने कहा कि भारत चीन की सीमा पर मौजूदा घटनाक्रम को देखते हुए सेना को अच्छी सड़कें चाहिए। सीमा के पार चीन ने हवाई पट्टियां, सड़कें, रेलवे लाइनों का व्यापक ढांचा तैयार कर लिया है। ये सब वहां स्थायी रूप से हो गया है। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल वेणुगोपाल ने 8 सितंबर 2020 के Supreme Court के आदेश में संशोधन करने की मांग भी की। इसमें सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को महत्वाकांक्षी चारधाम राजमार्ग परियोजना, जो चीन सीमा तक जाती है, की सड़कों की चौड़ाई 5.5 मीटर रखने को कहा गया था। इसे 900 किलोमीटर की सामरिक सड़क परियोजना का उद्देश्य उत्तराखंड के चार पवित्र शहरों यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ को हर मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करना है। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को उन्नीस सौ बासठ का भारत चीन की लड़ाई भी याद दिला दी। उन्होंने कहा कि उस दौरान चीन सीमा तक राशन की आपूर्ति पैदल ही की गई थी। अगर सड़क टू लेन नहीं बनी तो इसे बनाने का मकसद फेल हो जाएगा। इसीलिए डबल लेन या 7.5 मीटर चौड़ाई की इजाजत दी जानी चाहिए। इसके बाद Supreme Court ने केंद्र सरकार की दलीलों पर कहा कि सारे विकास देश की रक्षा और पर्यावरण की दृष्टि से टिकाऊ और संतुलित होना चाहिए। कोर्ट देश की रक्षा जरूरतों का अनुमान नहीं लगा सकती। अदालत ने यह भी कहा कि वे इस तथ्य की अनदेखी नहीं कर सकती कि वहां प्रतिकूलता है, इसलिए आधारभूत ढांचे का निर्माण जरूरी है। सेना को सीमा तक बेहतर सड़कें चाहिए। उन्नीस सौ बासठ के बाद से कोई बड़ा बदलाव वहां नहीं हुआ है। db live ki report.